नमस्कार दोस्तों, The_Learner_Point में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज सुबह मैंने आपसे कुछ प्रश्न पूछे थे जो कि CTET 2016 में आए हुए हैं दोस्तों, CTET 2016, ठीक है। अलग अलग प्रतियोगी परीक्षाओं में भी कुछ प्रश्न आए हुए हैं, कुछ मैंने खुद बनाए हैं। तो पहला प्रश्न है दोस्तों, ये CTET 2016 में आया हुआ है। कोई 5 साल की लड़की एक टी शर्ट को तह करते हुए, तह मतलब दोस्तों आप जानते हो गट्टी लगाते हुए, तह करते हुए अपने से बात करती है। लड़की द्वारा प्रदर्शित व्यवहार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यानी एक लड़की टी शर्ट को तह लगा रही है और खुद से बात कर रही है, अपने आप से बात कर रही है। लड़की द्वारा प्रदर्शित व्यवहार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन है? तो पियाजे के अनुसार दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बताइए। सबने अह केंद्रित प्रकृति बोला है, जबकि अह केंद्रित भाषा होगा। क्या होगा? अह केंद्रित भाषा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर, लिंग क्या है? ये प्रश्न दोस्तों CTET 2019, CTET 2016 बहुत बार रिवाइज हो चुका है दोस्तों। लिंग क्या है? तो सबने बोला है दोस्तों विभेदन है, यानी लड़के लड़के में विभेद करना लिंग है। किसी ने बोला शारीरिक संरचना है, किसी ने बोला जैविक सत्ता है, जो कि बिल्कुल गलत है। लिंग है एक सामाजिक संरचना है। क्या है? सामाजिक संरचना है, और जिसके आधार पर दोस्तों समाज में हम अपन स्त्री पुरुष का निर्धारण करते हैं। तो लिंग एक सामाजिक संरचना है, ध्यान रखना, सामाजिक संरचना। 3% लोगों ने बताया है सामाजिक संरचना है, बाकी सबने गलत बताया। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, जीन पियाजे के अनुसार प्रारूप, प्रारूप का मतलब देखिए दोस्तों स्कीमा। स्कीमा किसे बोलते हैं दोस्तों? स्कीमा, तो स्कीमा दोस्तों व्यवहारों का एक निश्चित पैटर्न होता है जिसे व्यक्ति या बालक दोहरा सके, उसे बोलते हैं स्कीमा। जिस प्रकार अपन एक बालक को विद्यालय जाने के लिए बोलते हैं तो वह बालक क्या करेगा, अपना बस्ता है वो पूरा तैयार कर लेगा, क्योंकि उसके व्यवहार का एक निश्चित पैटर्न है। तो ये क्या है? स्कीमा है। तो देखिए जीन पियाजे के अनुसार प्रारूप या स्कीमा निर्माण वर्तमान योजनाओं के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में संशोधन, ध्यान से रखना, ध्यान से पढ़ना दोस्तों, नवीन जानकारी में संशोधन और नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन के परिणाम के रूप में गठित होता है। इन दो क्रियाओं को किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर अधिकतर लोगों ने गलत दिया है। देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से बता दीजिए मुझे आप।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन, समावेशन व समायोजन। चलिए इसका थोड़ा आपको दिखा देता हूँ दोस्तों, प्रूफ दिखाता हूँ, क्योंकि ये शब्दावली थोड़ी टफ लग रही है आपको, ठीक है। प्रश्न एक बार दोबारा देख लें। जीन पियाजे के अनुसार प्रारूप यानी स्कीमा का निर्माण वर्तमान योजना के अनुरूप, ध्यान देना, वर्तमान योजना के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में संशोधन, नवीन जानकारी में संशोधन, दोस्तों ध्यान देना, नवीन जानकारी में संशोधन और नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन के परिणाम स्वरूप संगठित होता है। देखिए एक बालक है या जीन पियाजे के अनुसार प्रारूप निर्माण में वर्तमान योजनाओं के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में क्या करना, संशोधन करना, और नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन करना, दो टर्म बन रही है। वर्तमान योजनाओं के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में संशोधन, एक तो ये बन रहा है नवीन जानकारी में संशोधन करना, एक है दोस्तों नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन। तो देखिए नवीन, यहाँ पर देखिए नवीन, देखिए वर्तमान योजनाओं के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में संशोधन करना तो कहलाता है समावेशन। क्या कहलाता है? समावेशन। और दोस्तों नवीन जानकारी के आधार पर पुरानी योजनाओं में संशोधन तो वो कहलाता है समायोजन। तो दोस्तों ध्यान दे लेना, यहाँ रट्टा मार लो आप इस चीज़ का, चाहिए डायरेक्ट आएगा, अभी आपको दिखा भी दूंगा कि नवीन जानकारी में संशोधन जहाँ आ जाए, नवीन जानकारी में संशोधन, क्या नवीन जानकारी में संशोधन, तो वो होगा समावेशन। नवीन जानकारी में संशोधन समावेशन, पुरानी जानकारी में संशोधन समायोजन, ध्यान रह जाएगा। नवीन जानकारी में संशोधन समावेशन, पुरानी जानकारी में संशोधन समायोजन। अब चलिए आपको मैं दिखा देता हूँ पूरी थ्योरी। अब दोस्तों मैं यहाँ से जीन पियाजे की थ्योरी पढ़नी शुरू करता हूँ। यहाँ से देखिए, जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के जीव विज्ञानी, दार्शनिक एवं मनोवैज्ञानिक <clears throat> ने संज्ञानात्मक विकास का अति विस्तृत एवं बोधगम्य वर्णन प्रस्तुत किया। पियाजे के दृष्टिकोण को सम्मान से देखा जाता है। पियाजे मूलतः जीव विज्ञानी थे। क्या थे? जीव विज्ञानी। उन्होंने 1920 में बाल विकास के क्षेत्र में कार्य करना प्रारंभ कर दिया था। उन्होंने सर्वप्रथम अपने एक पुत्र और दो पुत्रियों के संज्ञानात्मक विकास का अध्ययन किया। बाद में उन्होंने हजारों बच्चों के संज्ञानात्मक विकास का अध्ययन किया। यद्यपि पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के अध्ययन के लिए अनेक विधियों का प्रयोग किया, जिसमें नैदानिक साक्षात्कार यानी क्लिनिक, ये क्लिनिक दोस्तों इंटरव्यू, ठीक है, नैदानिक साक्षात्कार, विशेष परहस्तल कार्य, ठीक है, मैना मैनिपुलेटिव टास्क का प्रयोग किया। इन अध्ययनों के आधार पर उन्होंने 150 से अधिक लेख, 30 से अधिक पुस्तकों का प्रकाशन किया और इस बात पर बल दिया कि बच्चे प्रौढ़ की भांति चिंतन नहीं करते, बच्चे भिन्न प्रकार से चिंतन करते हैं। ये सीधा का सीधा दोस्तों आगे आपके प्रश्न आएगा कि बच्चे चिंतन करते हैं, प्रौढ़ प्रौढ़ों की अपेक्षा बच्चे चिंतन करते हैं, तो बच्चे भिन्न प्रकार का चिंतन करते हैं। CTET में यहाँ से प्रश्न उठा था, आपको दिखा दूंगा आगे। अब देखिए दोस्तों, बच्चे भिन्न प्रकार से चिंतन करते हैं और इन विभिन्नताओं को तर्क के आधार पर देखा जा सकता है। पियाजे ने अपने इस उपागम को आनुवंशिक ज्ञान मीमांसा की संज्ञा दी। क्या? आनुवंशिक ज्ञान मीमांसा, जेनेटिक एपी एपिस्टीमोलॉजी। ज्ञान मीमांसा में प्रकृति का अध्ययन एवं ज्ञान का अर्जन होता है। ठीक है, पियाजे का उपागम इस दृष्टिकोण से आनुवंशिक है क्योंकि यह उद्दीप्त ग्रंथि एवं विकास पर केंद्रण करता है। पियाजे के मतानुसार ज्ञान का विकास एक प्रकार का अनुकूलन है जिसमें दो प्रकार की प्रक्रियाएं पाई जाती है, एक तो आत्मसातकरण, एक समंजन। यहाँ समझना दोस्तों, जीन पियाजे ने क्या कहा था कि ज्ञान का विक, ज्ञान के विकास का प्रकरण करना क्या है, एक अनुकूलन है। क्या है? ज्ञान का विकास एक प्रकार का क्या है? अनुकूलन, अडेप्टेशन, यानी उसको ग्रहण कर रहे हैं अपन, जिसमें दो प्रकार की क्रियाएं होती है, एक तो आत्मसातकरण और एक समंजन। तो अनुकूलन में दो प्रक्रियाएं होती है, एक तो होती है आत्मसातकरण, दूसरी होती है समंजन। आत्मसातकरण का तात्पर्य अपने वातावरण को इस प्रकार से परिमार्जित करने से है कि वह बच्चे के पूर्व विकसित चिंतन एवं व्यवहार के अनुकूल हो जाए। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपकी शब्दावली में क्या आया था? सामीकरण और समायोजन आया था ना। अब देखना दोस्तों आप, अब एक बार आपको मैं प्रश्न पर इसलिए लाया हूँ दोस्तों, एक तो है यहाँ पर सम, समावेशन और एक है समायोजन। अब वहां पर आ रहा था आत्मसातकरण और समंजन, क्या आ रहा था? आत्मसातकरण और समंजन। तो समंजन दोस्तों समायोजन को ही बोलते हैं, किसको बोलते हैं? समायोजन को ही क्या बोलते हैं? समंजन बोलते हैं। और आत्मसातकरण दोस्तों किसको बोलते हैं? समावेशन को ही। ठीक है, ये बात आप ध्यान में रख लेना, ठीक है, प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, ये दोनों एक ही चीजें हैं। ठीक है, यानी समायोजन है इसको समंजन बोलते हैं और समावेशन है इसको आत्मसातकरण बोलते हैं। ठीक है, और ये दोनों अनुकूलन की प्रक्रिया है, किसकी? अनुकूलन।
स्कीमा अलग चीज़ है, साम्य धारणा अलग चीज़ है, ठीक है। अब समझ जाओगे आप। अब वहीं ले चलता हूँ आपको एक बार, क्योंकि ये चीज़ दिखानी आपको ज़रूरी थी। अब इनका इंग्लिश वर्जन दिखाता हूँ मैं आपको। अब ये देखिए दोस्तों, आत्मसातकरण और समंजन। आत्मसातकरण को क्या बोलते हैं? एसिमिलेशन। और समंजन को क्या बोलते हैं? अकोमो अकोमोडेशन, समंजन समायोजन, ठीक है। और ये आत्मसातकरण, इसी को दोस्तों मैं आपको पीछे बता चुका, आत्मसातीकरण, आत्मसातकरण, समावेशन, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, आत्मसातकरण का तात्पर्य अपने वातावरण को इस प्रकार से परिमार्जित करने से है कि वह बच्चे के पूर्व विकसित चिंतन एवं व्यवहार के अनुकूलित हो जाए। यानी अपने पूर्व अनुभव द्वारा नवीन कार्य में क्या करना, परिवर्तन करना क्या है, आत्मसातकरण है, ठीक है। अब दूसरा देखिए दोस्तों, जैसे आत्मसातकरण से तात्पर्य अपने वातावरण को इस प्रकार से परिमार्जित करने से है कि पूर्व विकसित चिंतन एवं व्यवहार के अनुकूलित हो जाए, ठीक है। अब देखिए दोस्तों आप नीचे उदाहरण, जैसे नवजात शिशु सर्वप्रथम अपनी माँ के संपर्क में आता है, वह माँ को आत्मसात कर लेता है। फिर वह अन्य महिलाओं, पिता एवं अन्य पुरुषों के संपर्क में आता है और उनकी विशेषताओं, रूप, रंग, कद, काठी, वेशभूषा आदि को देखता है और उनमें भिन्नता होते हुए भी उन लोगों को परिचितों, अपरिचितों, पुरुषों, महिलाओं के रूप में स्वीकार कर लेता है। आत्मसातकरण में उद्दीपक की विशेषता कुछ सीमा तक विकृत हो जाती है, अर्थात नए अनुभव के आत्मसातकरण के लिए हमें अपने पूर्व अनुभव को परिवर्तित, परिमार्जित करना पड़ता है। तो आत्मसातकरण में पूर्व अनुभवों को परिवर्तित एवं परिमार्जित किया जाता है, ध्यान रखना। इस प्रकार नए एवं पुराने अनुभव एक साथ मिलकर एक नई संरचना को जन्म देते हैं। नए और पुराने अनुभव मिलकर के फिर एक नई संरचना को जन्म देते हैं, ठीक है। अब देखिए, आत्मसातकरण में हमारा पुराना अनुभव अपरिवर्तित होता है, जिसमें पुराने अनुभव को आत्मसात किया जाता है। तो ये बात आप ध्यान में रखना, आत्मसातीकरण में हमारा पुराना अनुभव अपरिवर्तित रहता है, जिसमें पुराने अनुभव को क्या कर लिया जाता है, आत्मसात कर लिया जाता है। अब पुनः मैं आपको एक बार प्रश्न पर लेकर आया हूं दोस्तों, यहाँ से पढ़ो। जीन पियाजे के अनुसार प्रारूप निर्माण वर्तमान योजनाओं योजनाओं के अनुरूप बनाने हेतु नवीन जानकारी में संशोधन, यानी पुराना अनुभव यहाँ पर अपरिवर्तित रहा या नहीं रहा, रहा है ना। और नवीन जानकारी में क्या हुआ है, संशोधन हुआ है। क्या हुआ है, संशोधन हुआ है। तो ये है दोस्तों समावेशन। क्या है, समावेशन। और पुरानी जानकारी में यदि संशोधन हो जाए तो वो है समंजन या समायोजन। कभी भूलोगे क्या अब आप? नहीं भूलोगे दोस्तों, ठीक है। अब आपको वापस उसी टर्म पे ले चलता हूँ।
इनकी दोस्तों इंग्लिश टर्म याद रखना आपके प्रॉब्लम नहीं आएगी। देखिए समंजन का तात्पर्य है, समंजन का तात्पर्य है अपने को परिमार्जित करने की विशेषताओं को अनुकूल बनाने से है। यानी समंजन का तात्पर्य अपने को परिमार्जित करने की विशेषताओं के अनुकूल बनाने से है, यानी अपनी परिस्थिति के अनुसार अपने व्यवहार में परिवर्तन कर लेना समंजन समायोजन कहलाता है। और इसके अंदर दोस्तों जो पुराने अनुभव है उनमें बदलाव हो सकता है समंजन में, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, वातावरण के संपर्क में आकर वह अपने संज्ञानात्मक संरचना को परिमार्जित करता है। यह आत्मसातीकरण का पूरक है। इसमें वातावरणीय उद्दीपक अपरिवर्तित रहते हैं। देखिए वातावरणीय उद्दीपक अपरिवर्तित रहते हैं, व्यक्ति को अपने अनुभव में परिवर्तन करना पड़ता है। तो ये बात आपके समझ में आ गई होगी। यानी अपने अनुभव में परिवर्तन करना समंजन कहलाता है दोस्तों, और अनुभव में परिवर्तन नहीं करना, अपने पुराने अनुभव में परिवर्तन न कर करके नवीन परिस्थितियों या नवीन अनुभव में परिवर्तन करना आत्मसातकरण कहलाता है। और अपने पुराने अनुभव में परिवर्तन करना क्या कहलाता है दोस्तों? समंजन या समायोजन कहलाता है। जैसे दोस्तों आप पंखा चलाते हो, मान के चलो पंखा चला करके घर में रहते हो, अच्छी तरह से आप रहते हो, और आपको दोस्तों एक बहुत गर्मी वाली जगह भेज दिया जाए। कहाँ भेज दिया जाए? बहुत गर्मी वाली जगह भेज दिया जाए, वहाँ आप समायोजन करोगे ना? करोगे समायोजन? यानी मान के चलिए पंखा चलता था, वो आपका क्या था? अनुभव था, आपकी बॉडी उसके अनुकूलित थी, और वहाँ जाकर आपको पंखा नहीं मिल रहा है तो आप अपने पुराने जो अनुभव हैं उनमें आप परिवर्तन करोगे। तो पुराने अनुभव में परिवर्तन कर रहे हो समंजन, और पुराने अनुभव में परिवर्तन नहीं कर रहे हो तो वो क्या है? आत्मसात करना है। ये दोनों टर्म अब यदि आप भूल गए तो कोई आपको समझाएगा नहीं। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, समंजन में हम इस प्रकार नए अनुभवों के साथ पुराने अनुभवों को समायोजित करते हैं। समंजन में बच्चा दूसरी महिला को देखकर उसे माँ कहकर संबोधित करता है। इसका कारण यह है कि बाद के उद्दीपक के अनुसार अपने पूर्व अनुभव में परिवर्तन एवं परिमार्जन कर लेता है, क्योंकि उसकी माँ दूसरी महिला में आयु, रंग रूप, समानता, आत्मीकरण एवं समंजन में मुख्य प्रक्रियात्मक भेद है कि जब हम नए अनुभव के स्वरूप को बदलकर उसके सामने समझने का प्रयास करते हैं तो इसे आत्मसात करने कहते हैं। तो दोनों चीज़ें आपके क्लियर हो गई होगी दोस्तों, I hope ये आपके समझ में आ गया होगा। नीचे देखिए, जबकि समंजन में नए अनुभव के साथ समायोजन करने के लिए पुराने अनुभव में परिवर्तन होता है। तो समंजन में पुराने अनुभव में क्या होता है? परिवर्तन होता है। और आत्मसातकरण में किस में परिवर्तन होता है? नवीन अनुभव में परिवर्तन होता है। ठीक है, ये एग्जाम्पल भी दोस्तों बच्चे और माँ वाला दिया हुआ आपके सामने पड़ा है, इसको भी आप देख सकते हो। ठीक है, देखिए जब एक बच्चा केले को हाथ में लेकर हवा में उछालते हुए गोलार्ध में चक्कर काटते हुए कहता है, देखो यह हवाई जहाज है। यहाँ बच्चे बच्चा केले का आत्मीकरण व्यवहारों में विचारों को प्रदर्शित कर रहा है, यानी अभी उसके जो दोस्तों जो अनुभव है बच्चे के, यहाँ पर आत्मी आत्मीकरण यानी बच्चा एक बोल रहा है कि देखो ये हवाई जहाज है, यानी केले को उछाल करके क्या कह रहा है, हवाई जहाज है। यहाँ बच्चे का क्या है, आत्मीकरण है, ठीक है, क्योंकि उसने मतलब हवाई जहाज है उड़ते हुए देखा है हवाई जहाज को, और उसने कागज़ की हवाई जहाज बनाकर उसको यदि दे दिए तो उसको उड़ाते हुए देखा है, यानी अपने पूर्व अनुभव का नवीन कार्यों में वो क्या कर रहा है, प्रयोग कर रहा है, और पूर्व अनुभव में परिवर्तन नहीं कर रहा है। वो हवाई जहाज को उसने उड़ते हुए देखा है, एक कागज़ की बनाई हुई हवाई जहाज को उड़, उड़ा उड़ाया है उसने अपने हाथ से। अब अपने अनुभव में परिवर्तन कर रहा है कि वो नहीं कर रहा, वो केले को हाथ में लेकर ऐसे घुमा रहा है और बोल रहा है कि देखो ये हवाई जहाज है। तो यहाँ नवीन अनुभव में वो परिवर्तन कर रहा है, नवीन चीज़ में परिवर्तन कर रहा है। केले को वो बोल रहा है कि ये हवाई जहाज है, लेकिन अपने पुराने अनुभव में क्या परिवर्तन किया उसने, नहीं किया, तो ये आत्मसातकरण है। अब आगे चलकर देखो, जब बच्चा पहली बार केले को छीलता है, छील छीलता है तो वह अपने मुंह में उसको खोलता है और समायोजन करता है। मतलब अब उसको पता लग गया पुराने अनुभव में वो क्या करेगा, बदलाव करेगा। पुराने अनुभव में बदलाव करेगा, नहीं ये केला है और ये खाने के लिए होता है, ये हवाई जहाज नहीं है, तो इसमें ये बदलाव कर रहा है, मतलब ये क्या है, समंजन है। तो I hope दोस्तों ये टर्म आपके समझ में आ गई होगी। एक टर्म और होती है दोस्तों, साम्य धारणा। क्या होती है, साम्य धारणा। देखिए साम्य धारणा किसे कहते हैं, अपनी परिस्थिति पर नियंत्रण करने या समस्या समाधान हेतु आत्मीकरण एवं समायोजन के मध्य संतुलन स्थापित करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, साम्य धारणा कहलाती है। यानी समंजन और आत्मीकरण के बीच की प्रक्रिया होती है वो होती है साम्य धारणा। तो दोस्तों यह आपके तीनों चीज़ें क्लियर हो गई होगी। स्कीमा भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ये जीन पियाजे की थ्योरी थ्योरी से संबंधित दोस्तों टर्म थी, मैंने टाइम भी बहुत ले लिया इसको समझाते हुए आपको। अब आपके क्लियर होगी, कभी नहीं भूलोगे दोस्तों आप। अपने पुराने अनुभव में परिवर्तन करना क्या कहलाता है, समंजन कहलाता है। और अपने पुराने अनुभव में बदलाव न करके अपनी नवीन अनुभव में बदलाव करना या नवीन कार्य में बदलाव करना, तो वो क्या कहलाता है, आत्मसात करना। या इसको मैं सीधा ऐसे बोल दूं दोस्तों, दोबारा समझा दूं आपको, आपकी प्रॉब्लम हो तो सिंपल भाषा में। आत्मसात करण का मतलब ये होता है कि एक बालक है छोटा, क्या है, एक छोटा बालक है, वो अपनी माँ को क्या कहता है, माँ कहता है। क्या कहता है, माँ कहता है। और माँ जैसी दूसरी महिला को देखकर भी उसको भी वो माँ कह रहा है। क्या कह रहा है, माँ कह रहा है। यहाँ पर दोस्तों वो अपने अनुभव में क्या बदलाव कर रहा है, नहीं कर रहा। उसकी माँ है वैसी की वैसी वो सामने वाली महिला दिख रही है उसको, यानी अपने पूर्व अनुभव द्वारा नवीन कार्य को वो कर रहा है। अपना पूर्व अनुभव क्या है, अपनी माँ का उसने कद देखा, अपनी माँ की आवाज़ देखी, अपनी माँ उसकी सूट पहनती है, और वैसी की वैसी दूसरी महिला उसको दिख रही है, तो अपने पूर्व अनुभव के अनुसार ही वो कार्य कर रहा है ना, यहाँ दूसरी महिला को भी माँ कह रहा है, तो ये क्या है, आत्मसात करना है। और दोस्तों जिस दिन वो इस महिला को आंटी कहेगा और इसको माँ माँ कहेगा, यानी यहाँ अपने पुराने अनुभव में वो क्या कर लिया, उसने बदलाव कर लिया। उस महिला को जिसको वो माँ कहता था, उस बहन को वो माँ कहता था, बहन बोलती है नहीं मैं तेरी माँ नहीं हूँ, फिर बोलता है तू माँ है, माँ है, ऐसे बोलता है ना, और बाद में उसको बहन बोलने लग जाता है या उस महिला को आंटी बोलने लग जाता है, मतलब वो उसमें क्या कर लिया, उसने बदलाव कर लिया। बदलाव करना समंजन कहलाता है दोस्तों पुराने अनुभव में, और बदलाव नहीं करना आत्मसात करण कहलाता है। अब आपको कोई बुलाकर दिखा दे इस टर्म को। ये प्रश्न और बता देता हूँ दोबारा दोस्तों आपको। एक पाँच साल की लड़की, तो जीन प्याजे की जो थ्योरी है उसमें पाँच साल की बच्ची दो से सात वर्ष वाली अवस्था में आती है। कौन सी अवस्था में? दो से सात वर्ष वाली पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। कौन सी अवस्था? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। और पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में बच्चा क्या होता है दोस्तों? अहवादी होता है। क्या होता है? अहवादी होता है। और वह यहाँ खुद से बात कर रही है। बच्चे खेलते हैं ना खिलौने से, डर, उस खिलौने से वो बात करते हैं, ठीक है, उसी खिलौने से वो बात करते हैं। यानी खिलौने से बात करना मतलब खुद ही खुद बोल रहे हैं, चल अजीत यहाँ से गाड़ी जाएगी मेरी जलंधर जाएगी, जलंधर से मेरी अजीत गाड़ी वापस आएगी, और अजीत यहाँ से सवारी बिठाएगा, यहाँ से पांच सवारी मेरी गाड़ी में बैठ गई, गाड़ी के टायर रेत में धंस रहे हैं और गाड़ी आगे चल रही है। ऐसे ट्रक को ओवरलोड करते हैं, वो ट्रक रेत में धंस गया, डर ज़्यादा लोड हो गया, अभी धक्का मारो धक्का मारो धक्का मारो, ऐसे वो करता है ना। तो ये अकेंद्रित भाषा होती है। कौन सी? अकेंद्रित भाषा। तो ये आपके टर्म समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब देखिए दोस्तों <clears throat> नेक्स्ट प्रश्न, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या है? लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शब्दावली है दोस्तों, जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सामाजिक अन्योन्य क्रिया। क्या हो जाएगा? सामाजिक अन्योन्य क्रिया। सब लोगों ने बिल्कुल सही उत्तर दिया है। लेव वाइगोत्स्की ने कहा था कि सामाजिक जो सॉरी संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण सामाजिक अन्योन्य क्रिया होती है। और दोस्तों ये जो लेव वाइगोत्स्की थे, इनका मानना था कि बालक के संज्ञानात्मक विकास में समाज और उसकी संस्कृति का सर्वाधिक रोल होता है, और एक बालक का निर्माण ही उसकी संस्कृति और समाज करता है। ये लेव वाइगोत्स्की का मानना था, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, भाषा विकास के लिए सबसे संवेदनशील समय निम्नलिखित में से कौन सा है? भाषा विकास के लिए सबसे संवेदनशील समय कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रारंभिक बचपन का समय। प्रारंभिक बचपन का समय दोस्तों, ये बच्चों में भाषा विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील समय होता है। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों, एक बच्ची कहती है धूप में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। एक बच्ची क्या कह रही है? धूप में कपड़े क्या है, जल्दी सूख जाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों बच्ची क्या प्रदर्शित कर रही है? बच्ची कार्य कारण प्रदर्शित कर रही है। क्या प्रदर्शित कर रही है? कार्य कारण प्रदर्शित कर रही है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे जीन पियाजे की कौन सी अवस्था से यह बच्ची गुजर रही है इस वक्त, यानी कार्य कारण संबंध का पता कौन सी अवस्था में बच्चे को लगने लग जाता है कि इससे ये होता है। यानी यहाँ बच्ची कह रही है धूप से कपड़े जल्दी सूख जाते हैं, यानी अपन लाइट में सुखाएं उसको, सूरज से, एक बच्ची है सूरज से भी रोशनी होती है, घर में लाइट से भी रोशनी होती है, लाइट से कपड़े नहीं सूखते, धूप से सूखते हैं। यहाँ पर वो कार्य कारण जान रही है कि इस कार्य का कारण ये होता है, इस कार्य का परिणाम ये होता है। तो जीन पियाजे के अनुसार वो कौन सी अवस्था की बच्ची है, कल ये प्रश्न रखूंगा मैं आपके लिए और आप मुझे कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताओगे। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, पियाजे के अनुसार बच्चे का चिंतन वयस्कों से, दोस्तों वो लाइन की लाइन आ गई, जीन पियाजे के अनुसार बच्चे का चिंतन दिखा देता हूं। ये देखिए दोस्तों, पियाजे ने इस बात पर बल दिया कि बच्चे प्रौढ़ की भांति चिंतन नहीं करते, बच्चे भिन्न प्रकार से चिंतन करते हैं। ठीक है, चलिए दिखा देता हूं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पियाजे के अनुसार बच्चे का चिंतन वयस्कों से प्रकार में भिन्न होता है, मात्रा की बजाय। तीन नंबर इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, सीखने में सुधार का तरीका क्या कहलाता है? अधिकतर लोगों ने गलत उत्तर दिया है दोस्तों। सीखने में सुधार का तरीका अधिगम नहीं कहलाता, आंकलन कहलाता है। क्या कहलाता है? आंकलन। सीखने में सीखने में सुधार करवाने का तरीका क्या कहलाता है? आंकलन कहलाता है। कभी गलत मत करना दोस्तों। ये प्रश्न CTET में आया हुआ है। सीखने का आंकलन होता है या सीखने के लिए आंकलन होता है, ये भी आप मुझे बताओगे कमेंट बॉक्स में, उत्तर देना आप। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, बच्चों के भाषाई विकास में समाज की महत्वपूर्ण भूमिका है, यह किसका विचार था? तो दोस्तों अधिकतर लोगों ने इसका उत्तर चोमस्की किया है, जो कि बिल्कुल गलत है। बच्चों के भाषाई विकास में समाज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, ये वाइगोत्स्की ने कहा था। पीछे मैं आपको बता चुका दोस्तों, वाइगोत्स्की ने कहा था कि समाज व संस्कृति बच्चे के भाषा निर्माण में सर्वाधिक योगदान देती है। बच्चे के विकास में समाज व संस्कृति का योगदान होता है, बच्चे के भाषाई विकास में उसके समाज की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ये विचार था वाइगोत्स्की का। किसका? वाइगोत्स्की। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तर किशोरावस्था में बालिकाओं में सामाजिक परिस्थिति के प्रति कौन सा संवेग अधिक पाया जाता है? उत्तर किशोरावस्था में बालिकाओं में सामाजिक परिस्थिति के प्रति कौन सा संवेग अधिक पाया जाता है? तो दोस्तों अधिकतर लोगों ने इसका उत्तर गलत दिया है। उन्होंने कहा है प्रेम, प्रेम नहीं पाया जाता। उत्तर किशोरावस्था में बालिकाओं में सामाजिक परिस्थिति के प्रति क्रोध संवेग अधिक पाया जाता है। कौन सा संवेग? क्रोध संवेग अधिक पाया जाता है। चलिए आपको प्रूफ दिखा देता हूँ, नहीं तो फिर आप बोलोगे कि ये तुक्का मार रहा है। तो ये देख लीजिए दोस्तों संवेगात्मक विकास। मैं लाइन पढ़ूंगा दोस्तों, देखिए यहाँ पर उत्तर किशोरावस्था क्या है? उत्तर किशोरावस्था सामाजिक परिस्थितियों के प्रति लड़कियों में एवं चीजों के प्रति लड़कों में क्रोध अधिक पाया जाता है। और उत्तर किशोरावस्था में देखिए, उत्तर किशोरावस्था में अन्य संवेगों की तुलना में क्रोध संवेग अधिक पाया जाता है। कौन सा संवेग? क्रोध संवेग। और क्रोध संवेग सामाजिक परिस्थितियों के प्रति लड़कियों में अधिक पाया जाता है और चीजों के प्रति लड़कों में अधिक पाया जाता है। तो इसका राइट आंसर होगा क्रोध। दोस्तों प्रश्न और बहुत सारे हैं, इनकी मैं अब आपको व्याख्या नहीं बताऊंगा, डायरेक्ट उत्तर बताऊंगा, क्योंकि मुझे समय इजाज़त नहीं देता है दोस्तों। ये वीडियो बहुत लंबा हो चुका है। देखिए, एक बालक रात को कोई वस्तु लाने के लिए अन्य स्थान पर उस बालक को अपन भेजते हैं और वह बालक गाना गाते हुए जाता है। दोस्तों ये मेरी आदत थी, मुझे एक चाचा जी भेजते थे कि बेटा जा बांग पीसा लिया, ट्यूशन का पीसा पड़े। मैं लियाण जानता हूँ क्यों सुबह सुबह तो मिलता को नहीं, ना दिन में मिलता लोग, और ट्यूशन वाला पीसा था बेरो ही आवे को नहीं। तो मैं जाता था, तो जाता तो दोस्तों मैं क्या करता, जोर जोर से गाने गाते हुए जाता था कि मुझे कोई दूसरी अन्य डरावनी आवाज़ दिखाई नहीं दे। और जहाँ गली पतली आती वहाँ जोर से मैं गाने गाता हनुमान जी के जोर जोर से, ताकि मुझे आवाज़ सुनाई ना दे। तो वो मेरी एज थी दोस्तों बारह वर्ष। कौन सी? बारह वर्ष। बारह वर्ष में दोस्तों डर संवेग सर्वाधिक पाया जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न था दोस्तों, बालक द्वारा किस अवस्था में एक संबंध को अत्यधिक महत्व दिया जाता है और वह उसे अपने आगे के जीवन में अपना साथी रखना चाहता है और उसको खोने के डर से डरता भी है। दोस्तों ये एज होती है उत्तर किशोरावस्था। कौन सी? उत्तर किशोरावस्था, बारहवीं से निकलने के बाद, बारहवीं क्लास से निकलने के बाद। और बारहवीं क्लास निकलने के बाद सिस्टम क्या होता है दोस्तों, ये यहाँ पर अट्ठारह से लेकर उन्नीस, सत्रह से लेकर उन्नीस मान के चलिए, बारहवीं निकलने के बाद अपनी उसको प्रेमिका को कॉलेज दिलवा रहे हैं अजमेर में और प्रेमी को दिलवा रहे हैं जोधपुर में। अब ये इसको तो समझाने जाए कैसे, ये तीसरी फ्रेंड के पास जाता है, अपनी फ्रेंड को बोलता है कि तू उसको बोल दे कि उसका भी एडमिशन वहाँ करवा दे। ये वहीं पढ़ने जा रही है जहाँ ये लड़का पढ़ने जा रहा है। एक जगह जाने की कोशिश ज़रूर की जा रही है क्योंकि यहाँ बिछड़ रहे हैं दोनों एक दूसरे से और दोनों एक दूसरे से बिछुड़ना नहीं चाहते, इसलिए इसको अनहैप्पी एज भी कहा जाता है दोस्तों, दुखी अवस्था भी कहा जाता है किशोरावस्था को। और यहाँ बिछुड़ने का डर सर्वाधिक किशोरावस्था में रहता है। किशोरावस्था में संबंध जो बनते हैं वो पक्के बनते हैं।
ठीक है, अब नेक्स्ट देखिए दोस्तों, किस अवस्था में शारीरिक परिवर्तन अदृश्य होता है? तो बिल्कुल सही, सबने सही जवाब दिया था, बाल्यावस्था में शारीरिक परिवर्तन अदृश्य होता है, जो कि बिल्कुल गलत है। किस अवस्था में शारीरिक परिवर्तन अदृश्य होता है? तो वो होती है दोस्तों उत्तर किशोरावस्था। उत्तर किशोरावस्था में शारीरिक परिवर्तन अदृश्य होता है। ठीक है, आपने बाल्यावस्था बताया है जो कि गलत है। नेक्स्ट देखिए, एक बच्चा अपने आप को एक प्राणी के रूप में कब पहचानने लग जाता है? दोस्तों प्राणी के रूप में एक बालक कब पहचानने लग जाता है? तो इसका उत्तर आप मुझे बताने की कोशिश करो। यदि एक बालक है, छः वर्ष का बालक है, तीन महीने का बालक है, उसको ट्रक के सामने खड़ा कर दिया तो क्या वो समझेगा? डरेगा जरूर, लेकिन समझेगा नहीं कि तेरे अंदर प्राण है, तू चलता बसेगा। छः महीने का भी इतना नहीं समझेगा। भाग भाग कर अपन बोलते हैं गली में ना जा, भागे जाओगे, गली में ना जा, भागे जाओगे। इसका उत्तर क्या हो जाएगा राइट? छः वर्ष। यहाँ दोस्तों एक बालक है वो प्राणी के रूप में खुद को समझने लग जाता है। यदि छः वर्ष ऑप्शन नहीं होता तो बारह वर्ष के अंत तक। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, बोध कैसी क्षमता है? बोध कैसी क्षमता है दोस्तों? अंडरस्टैंडिंग है, ये अर्जित क्षमता है। कैसी? अर्जित। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से किस अवस्था में विपरीत लिंग आकर्षण नहीं पाया जाता? दोस्तों विपरीत लिंग आकर्षण बाल्यावस्था में नहीं पाया जाता है। बाल्यावस्था में लड़कियां अपनी टोली में रहती है, लड़के अपनी टोली में रहते हैं। इसको कौन सी आयु बोलते हैं, कौन सी एज बोलते हैं? गैंग एज बोलते हैं। ठीक है, कौन सी एज? गैंग एज। और बाल्यावस्था दोस्तों डर्टी एज भी बोलते हैं बाल्यावस्था को। कौन सी एज? डर्टी एज भी बोलते हैं। गंदी आयु, गंदी आयु मतलब बालक मटमेला हो ही रहता है, घर वाले अच्छे से तैयार करके भेजते हैं, जैसे <clears throat> सात एक वर्ष तक, तीन से सात वर्ष मान के चलिए। यदि यहाँ पूर्व बाल्यावस्था और उत्तर बाल्यावस्था आ जाए ना, तो यहाँ पर आप पूर्व बाल्यावस्था करना डर्टी एज में, पूर्व बाल्यावस्था डर्टी एज होती है, और वैसे बाल्यावस्था आ जाए तो आपको बाल्यावस्था करती है, ठीक होती है। अभी मैं बाहर गली में देख रहा था एक बच्ची को बहुत अच्छे से तैयार करके भेजा उसकी माँ ने, ठीक है, और वो बाहर बैठी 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 हाथ मारती मारती ऐसे ज़मीन साफ करने लगी। थोड़ी देर ज़मीन साफ की, फिर कुछ देर तो चप्पलों के ऊपर ऐसे बैठी रही, फिर नीचे टिका लिए। टिकाने के बाद फिर वो पूरी गंदी होके घर गई है, डर्टी है, समझ गया आप। नेक्स्ट देखिए, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्वों में परिवर्तन समझने लगता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा द्रव्यमान संख्या और क्षेत्र। नेक्स्ट प्रश्न मैंने पूछा था कि संवेग और मूल प्रवृत्ति में क्या अंतर होता है, तो आज आपको मैंने पढ़ाया भी था, जिन्होंने देखा था उन्होंने वीडियो में बहुत अच्छे से समझा है, नहीं देखा तो लो समझ लीजिए। संवेग एक भावात्मक प्रवृत्ति होती है, जबकि मूल प्रवृत्ति क्या होती है? क्रियात्मक प्रवृत्ति। मूल प्रवृत्ति जन्मजात होती है, संवेग अर्जित और जन्मजात दोनों होते हैं। देखिए, किसी शेर को देखकर आपको डर लग रहा है तो आप भागोगे, यहाँ पर डर आपका क्या है? संवेग है, ये भाव है आपके, और भाग रहे हो ये आपकी क्या है? क्रिया है, यानी भागना क्रिया, तो क्या है? मूल प्रवृत्ति क्रियात्मक प्रवृत्ति, यानी मूल प्रवृत्ति व्यवहार है, संवेग क्या है? भाव है।
नेक्स्ट देखिए, संवेग होते हैं जन्मजात अर्जित, जन्मजात अर्जित दोनों, या न तो जन्मजात न अर्जित। तो दोस्तों संवेग अर्जित और जन्मजात दोनों होते हैं। मैंने आपको बताया था, ब्रिजेज ने बताया था कि उत्तेजना नामक संवेग है वो जन्म के समय पाया जाता है। वैसे दोस्तों तीन संवेग जन्म के समय पाए जाते हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना वो तीन संवेग होते कौन से हैं जो जन्म के समय बालक में पाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, स्वकेंद्रित अवस्था होती है, स्वकेंद्रित अवस्था होती है, तो जल्दी से बता दीजिए दोस्तों मुझे आप, स्वकेंद्रित अवस्था, स्वकेंद्रित अवस्था होती है दोस्तों तीन से छः वर्ष तक। अभी मैंने आपको बताया था दोस्तों जीन पियाजे वाले सिद्धांत में दो से सात वर्ष था ना, दो से सात वर्ष, तो यहाँ पर दोस्तों वही हो जाएगा, तीन से छः वर्ष तक स्वकेंद्रित अवस्था। तो आज का वीडियो दोस्तों I hope आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो इस वीडियो को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। दोस्तों शब्दावली समझाने की कोशिश हर कोई बंदे के बस की बात नहीं होती, ना हर कोई बंदा समझा सकता है। मनोविज्ञान है ये, मन का मन मनोविज्ञान है ये, अपना विज्ञान नहीं है, समझ सकते हो आप। तो शब्दावली हर कोई बंदा नहीं समझा सकता। शब्दावली, मनोविज्ञान की शब्दावली समझाना टेढ़ी खीर होती है। ऐसे ही आप पोथी पन्ने कितने ही पढ़ लो चाहे मनोविज्ञान के, कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है दोस्तों, जब तक कि आपको शब्दावली नहीं आएगी। और दोस्तों हमेशा ध्यान रखना, हर सब्जेक्ट होता है उसकी पहले शब्दावली सीख लो आप। जिस दिन आपने शब्दावली सीख ली उस दिन दोस्तों वो सब्जेक्ट आपकी अंगुलियों पर हो जाएगा। तो शब्दावली का ज्ञान होना जरूरी होता है दोस्तों। कई बार हिंदी में चक्कर खा जाते हैं अपन, पर्यायवाची शब्द कुछ और दे देते हैं अपन, उसी उसी को रटते हैं। संरक्षण इसको बोलते हैं, संरक्षण इसको बोलते हैं, साम्य धारणा इसको बोलते हैं, साम्य धारणा इसको बोलते हैं, साम्य धारणा इसको बोलते हैं। कल दोस्तों संरक्षण एक टर्म, टर्म बचा है, उसको कल आपको समझाऊंगा। मैंने आपको स्कीमा आपको बता दी, ठीक है। तो दोस्तों I hope ये आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों कंजूसी ना किया करें लाइक करने में और शेयर करने में। कंटेंट होता है अच्छा होता है, फालतू चीज़ नहीं होती। जहाँ गलती होती है स्वीकार करता हूँ, इंसान हूँ दोस्तों, गल, गलतियों का पुतला होता है इंसान, आपको पता है गलती होती है। छोटा भाई समझ कर दोस्तों गलतियों को माफ़ कर देना। नेक्स्ट वीडियो में उस गलती को ज़रूर बताऊँगा, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों फिर कल दस प्रश्नों के साथ। आज मैंने बीस परसेंट ज़्यादा दे दिए, वीडियो बहुत लंबा हो गया, कल दस ही परसेंट दूंगा, ठीक है।